हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम अध्ययन करेंगे Intermolecular forces के बारे में, जो आपके पेपर फर्स्ट का Unit थर्ड का बी पोर्शन है। Intermolecular forces या अंतराण्विक आकर्षण बल, इनके अंतर्गत हम सहसंयोजी यौगिकों में पाई जाने वाली दुर्बल अंतःक्रियाओं के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें मुख्य रूप से दो पोर्शन होते हैं या दो टॉपिक होते हैं जिनका हम अध्ययन करते हैं, वांडरवाल फोर्सेस और एच बॉन्डिंग। पहले इंट्रोडक्शन, तो जैसा कि हमने कोवलेंट कंपाउंड्स के बारे में पढ़ा कि वो सभी कंपाउंड कोवलेंट बॉन्ड रखने की वजह से स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज़ रखते हैं। ये सभी कोवलेंट कंपाउंड बॉन्ड की नेचर के अकॉर्डिंग एक ही प्रकार के होते हैं, लेकिन फिर भी सभी कोवलेंट कंपाउंड का जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है वो एक जैसा नहीं होता है। कोई सहसंयोजी यौगिक द्रव अवस्था में मिलता है, कोई ठोस अवस्था में मिलता है और कोई गैसीय अवस्था में पाया जाता है। इसी तरह इन कोवलेंट कंपाउंड्स के मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट हैं वो भी असमान होते हैं। अगर इनकी विस्कासिता का हम अध्ययन करते हैं तो उनकी विस्कासिता में भी भिन्नता पाई जाती है। जैसे जल की तुलना में ग्लिसरॉल की विस्कासिता अधिक होती है, जैसा कि आप लोगों ने प्रैक्टिकल में भी अध्ययन करके देखा। या हम देख सकते हैं कि एच टू ओ हमें द्रव अवस्था में मिलता है सामान्य तापदाब की अवस्था में, जबकि सामान्य तापदाब पर एच टू एस हमें द्रव अवस्था में नहीं मिलता है, वो गैसीय अवस्था में मिलती है। तो जब सहसंयोजी यौगिकों के अंदर केमिकल बॉन्ड कोवलेंट नेचर का ही है तो फिर इनकी ये जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, ये जो भौतिक गुण है, इन भौतिक गुणों में जो विभिन्नता है, इस विभिन्नता को समझाने के लिए हमें Intermolecular forces के बारे में अध्ययन करना पड़ता है।
ये कोवलेंट कंपाउंड या हम कहें कि जो नॉन बॉन्डेड स्पीसीज होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो जब एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन में आकर ग्रुप में रहते हैं, तब हम ये कहते हैं कि वहाँ पर उस ग्रुप के अंदर नॉन बॉन्डेड मॉलिक्यूल्स आपस में किसी बंध से नहीं जुड़े हुए होते हैं। तो वो ग्रुप के जो कंपोनेंट हैं, जो किसी बंध से नहीं जुड़े हुए हैं, फिर भी वो एक दूसरे के साथ अट्रैक्शन में हैं, उस अट्रैक्शन को हम कहेंगे वीक अट्रैक्शन फोर्स या Intermolecular फोर्स। जब हम इंडिविजुअल कंपाउंड्स के अकॉर्डिंग इनका स्टडी करते हैं तो इनको हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करते हैं और उनके अकॉर्डिंग उनको हम डिफाइन करते हैं। ये Intermolecular फोर्सेस अंतराण्विक आकर्षण बल, अर्थात अणुओं के मध्य पाए जाने वाला आकर्षण बल, जो कि वीक इंटरेक्शन है, दुर्बल प्रकृति का है, मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, वैन डर वाल फोर्सेस, वैन डर वाल आकर्षण बल और एच बॉन्डिंग, एच बंध। तो हम वैन डर वाल फोर्सेस और एच बॉन्डिंग इनके बारे में अध्ययन करेंगे। आज हम अध्ययन करेंगे मुख्य रूप से वैन डर वाल फोर्सेस के बारे में। वैन डर वाल्स फोर्सेस या वैन डर वाल आकर्षण बल। वैन डर वाल आकर्षण बल के बारे में वैन डर वाल्स ने सन 1873 ईस्वी में बताया। उन्होंने गैसों के आइडियल बिहेवियर से जो डेविएशन पाया जाता है, जो विचलन पाया जाता है, उस विचलन को समझाने के लिए बताया कि जो गैसों के मॉलिक्यूल हैं, उन मॉलिक्यूल के मध्य आपस में इंटरेक्शन पाया जाता है। वो इंटरेक्शन अत्यंत दुर्बल होता है, लेकिन जब हम ताप का मान कम कर देते हैं और दाब का मान बढ़ा देते हैं तो उस कंडीशन में वो इंटरेक्शन इफेक्टिव होने लग जाता है। वैन डर वाल ने गैसों के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इंटरेक्शन बताया, उस इंटरेक्शन को आधार मानकर ही हम जो अक्रिय गैसें हैं उनको द्रव अवस्था में प्राप्त कर सकते हैं।
ये जो इंटरेक्शन है, ये इंटरेक्शन बाद में अलग-अलग वैज्ञानिकों के द्वारा अध्ययन किया गया और उन्हीं के द्वारा उसको डिफाइन भी किया गया, जैसे किसोम फोर्सेस के रूप में या डिबाई फो-, डिबाई फोर्स के रूप में या लंदन फोर्सेस के रूप में। लेकिन उन सबको हम वांडरवाल फोर्सेस के अंतर्गत ही अध्ययन कर लेते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो वांडरवाल फोर्सेस हैं, इनको हम मुख्य रूप से ये चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। चार प्रकार के वांडरवाल फोर्सेस या वांडरवाल आकर्षण बल हो सकते हैं। जो पहला वांडरवाल आकर्षण बल है वो है डायपोल डायपोल इंटरेक्शन या द्विध्रुवीय द्विध्रुवीय वांडरवाल आकर्षण बल। दूसरा है dipole induced dipole interaction. Third है इंस्टेंट डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल, तात्क्षणिक द्विध्रुव और प्रेरित द्विध्रुव के बीच में इंटरेक्शन। और फोर्थ है रिपल्सिव इंटरेक्शन। इनके अलावा आयन डायपोल, किसी आयन और डायपोल वाले मॉलिक्यूल के बीच में भी इंटरेक्शन हो सकता है, या किसी आयन और नॉन पोलर मॉलिक्यूल के बीच में भी इंटरेक्शन हो सकता है। अब हम थोड़ा सा इनका वन बाय वन स्टडी कर लेते हैं। जैसे डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है, तो ये इंटरेक्शन उन मॉलिक्यूल्स के बीच में पाया जाता है जिनमें इंटरेक्शन करने वाले जो मॉलिक्यूल हैं वो परमानेंट डायपोल मोमेंट रखते हैं। जैसे H2O molecule है, उनके बीच में इंटरेक्शन, दो H2O molecule के बीच में अगर इंटरेक्शन है तो वो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा, क्योंकि H2O के दोनों जो अणु हैं वो ध्रुवीय होंगे, उनके अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव पोल पाए जाएंगे। तो उनको हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक पॉजिटिव पोल और एक नेगेटिव। इसी प्रकार H2O का दूसरा जो मॉलिक्यूल है वो पॉजिटिव पोल और नेगेटिव पोल। तो यहाँ पर ये इसका पॉजिटिव पोल इसके नेगेटिव पोल की तरफ जब ओरिएंटेड हो जाता है, <clears throat> इस दिशा में आ जाते हैं, तब इनके बीच में इंटरेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ कोई बॉन्डिंग नहीं होगा, लेकिन एक तरह का स्थिर विद्युतीय आकर्षण बल इनके बीच में डेवलप होगा। तो ये डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है। इसी प्रकार से अगर हम H C L H C L molecule के बीच में या एच सी एल और एच टू ओ को जब मिक्स करते हैं तो वहाँ उनके बीच में इस प्रकार का इंटरेक्शन होगा।
तो ये जो इंटरेक्शन है वो कहलाएगा डायपोल डायपोल इंटरेक्शन। और ये इंटरेक्शन एक स्पेसिफिक ओरिएंटेशन होने पर ही डेवलप हो सकता है, क्योंकि अगर इस प्रकार से मॉलिक्यूल ओरिएंटेड नहीं होंगे, अगर यहाँ पर हम कहें कि एक मॉलिक्यूल और है और वो इस प्रकार से ओरिएंटेड है कि इस तरफ उसका नेगेटिव पोल है, इस तरफ उसका पॉजिटिव पोल है, तो इनके बीच में यहाँ पर ये इंटरेक्शन नहीं होगा। तो ये जो इंटरेक्शन है ये ओरिएंटेशन पे डिपेंड करता है, ये दिशात्मक है, इस कारण इसे हम ओरिएंटेशनल या अभिविन्यासीय इंटरेक्शन भी कहते हैं। ये जो इंटरेक्शन है, इस इंटरेक्शन के बारे में किसोम ने बताया था, इसलिए किसोम के द्वारा इनकी जो एनर्जी है उस एनर्जी को हम ई के के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। और ये जो एनर्जी है, इंटरेक्शन का जो फोर्स है, ये ये इंटरेक्शन करने वाले दोनों मॉलिक्यूल के जो द्विध्रुव आघूर्ण है उनकी वैल्यू पर डिपेंड करता है। तो वो वैल्यू होगा E K is equal to two mu one square into mu two square upon three R six K T, जहाँ म्यू वन पहले मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट, म्यू टू दूसरे मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट, are interaction करने वाले जो पोलर मॉलिक्यूल है उनके बीच का दूरी के बोल्ट्जमान कांस्टेंट है और टी परम ताप है। तो इस तरह से जब डायपोल, परमानेंट डायपोल मोमेंट वाले मॉलिक्यूल आपस में इंटरेक्शन करेंगे तो वहाँ पर किसोम फोर्सेस या डायपोल डायपोल इंटरेक्शन या ओरिएंटेशनल या अभिविन्यासीय इंटरेक्शन पाया जाएगा। नेक्स्ट है डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल इंटरेक्शन। जब द्विध्रुव आघूर्ण वाला कोई मॉलिक्यूल अध्रुवीय अणु के साथ इंटरेक्शन में आता है तो इंटरेक्शन करने वाले, अगर हम कहें कि दो मॉलिक्यूल के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, दो कोवेलेंट कंपाउंड आपस में इंटरेक्शन में आ रहे हैं, उनमें से एक जो कंपाउंड है वो द्विध्रुव आघूर्ण वाला है और दूसरा नॉन पोलर है, उसमें कोई पोलरिटी नहीं है, उसमें द्विध्रुव आघूर्ण नहीं पाया जाता है, तो वहाँ पर इस प्रकार का इंटरेक्शन होगा। तो यहाँ पर ये जो इंटरेक्शन है, इस इंटरेक्शन में जब एक मॉलिक्यूल डायपोल मोमेंट वाला होगा, जिसमें इस प्रकार से ये कंडीशन होगी, तो जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल है उसको हम इस प्रकार से स्फेरिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जब ये दोनों इंटरेक्शन में आएंगे तो पोलर मॉलिक्यूल के इंटरेक्शन की वजह से ये जो नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, जैसे यहाँ पर इसका पॉजिटिव पोल है, तो इस पॉजिटिव पोल की वजह से इसके जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन इस पॉजिटिव पोल की तरफ ओरिएंटेड होने लगेंगे, जिससे इसका ये जो हिस्सा है ये पार्शियल पॉजिटिव नेगेटिव और ये वाला पार्शियल पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी घटने लग गई है, ये इस तरफ जाने लग गई है। तो डायपोल मोमेंट वाले मॉलिक्यूल के इंटरेक्शन की वजह से नॉन पोलर मॉलिक्यूल में डायपोल नेचर इंड्यूस्ड हो गया। उस वजह से यहाँ पर इस इंड्यूस्ड डायपोल के नेगेटिव पोल और परमानेंट डायपोल वाले मॉलिक्यूल के पॉजिटिव पोल के बीच में इंटरेक्शन हो सकता है, जिससे ये मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ बाइंडिंग कंडीशन में आ सकते हैं। इस प्रकार का जो इंटरेक्शन है वो इंटरेक्शन कहलाता है डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल इंटरेक्शन या द्विध्रुवी प्रेरित द्विध्रुव अंतःक्रिया। इस इंटरेक्शन के बारे में सन 1920 में डिबाई ने बताया था और उन्होंने इस प्रकार के इंटरेक्शन के दौरान जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है उस एनर्जी को ई डी के रूप में रिप्रेजेंट किया, उसका वैल्यू होगा E D is equal to minus two alpha. Alpha है प्रेरित द्विध्रुव की पोलराइजेबिलिटी, ध्रुवित होने की क्षमता, into mu square upon R six. Mu जो ध्रुवीय मॉलिक्यूल है उसका द्विध्रुव आघूर्ण है और आर इंटरेक्शन करने वाले जो मॉलिक्यूल है उनके बीच का डिस्टेंस। तो ये है डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल इंटरेक्शन। जो थर्ड टाइप है वो है इंस्टेंट डायपोल और इंड्यूस्ड डायपोल वाले मॉलिक्यूल के बीच का इंटरेक्शन, तात्क्षणिक द्विध्रुव और प्रेरित द्विध्रुव वाले मॉलिक्यूल के बीच में इंटरेक्शन। यहाँ पर <clears throat> जो इंटरेक्शन करने वाले मॉलिक्यूल हैं उन दोनों में ही परमानेंट डायपोल मोमेंट नहीं होगा। जैसे हम कह सकते हैं कि किसी नोबल गैस के मॉलिक्यूल को, किसी नोबल गैस को नॉन पोलर सॉल्वेंट में डिजोल्व किया गया, तो वहाँ पर कंडीशन इस प्रकार का है।
तो यहाँ दोनों के अंदर ही डायपोल मोमेंट नहीं है, या हम कहें कि पॉजिटिव और नेगेटिव पोल्स नहीं बने हुए हैं, तो अब ये इंटरेक्शन कैसे होगा? तो यहाँ पर हम ये जानते हैं कि जैसे मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल या एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक संतुलित अवस्था में नाभिक के चारों तरफ मूवमेंट करते रहते हैं, गतिशील अवस्था में पाए जाते हैं। लेकिन वो जो संतुलन है वो तात्क्षणिक समय के लिए डिस्टर्ब भी हो सकता है, वो असंतुलित भी हो सकता है। जैसे ही वो कुछ क्षणिक समय के लिए डिस्टर्ब होगा, असंतुलित अवस्था में आएगा, उस कंडीशन में हो सकता है कि जैसे यहाँ पर इस एरिया में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी अधिक हो गई और इस तरफ कम हो गई, तो जहाँ इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी अधिक हो जाएगी उस समय वो हिस्सा पार्शियल नेगेटिव और जो इसके जस्ट अपोजिट हिस्सा वो पार्शियल पॉजिटिव। तो इससे इंस्टेंट मोमेंट की वजह से यहाँ पर एक डायपोल मोमेंट प्रोड्यूस हो गया, जिसे हम इंस्टेंट डायपोल के रूप में कह रहे हैं। और इसी के इंटरेक्शन की वजह से, क्योंकि यहाँ पर ये पॉजिटिव पोल बन गया है, इसके इंटरेक्शन की वजह से यहाँ इसके जो इलेक्ट्रॉन है वो इस तरफ ज़्यादा मूव होंगे, तो ये हिस्सा पार्शियल नेगेटिव और ये पार्शियल पॉजिटिव। तो यहाँ पर इसके वजह से इंड्यूस्ड हो गया इसके अंदर डायपोल मोमेंट। अब इनके बीच में इंटरेक्शन हो जाएगा। तो इस प्रकार का जो इंटरेक्शन है, इस इंटरेक्शन के बारे में फ्रिट्ज लंदन ने बताया, इसलिए इसे हम उनके द्वारा दिए गए फॉर्मूले के द्वारा इसकी एनर्जी को रिप्रेजेंट करते हैं ई एल से, और ये होगा E L is equal to minus three I ionization energy alpha one alpha two interaction करने वाले दोनों जो मॉलिक्यूल हैं या दोनों जो कंपोनेंट हैं उनकी ध्रुवित होने की जो क्षमता है वो अपॉन फोर are six are, जहाँ दोनों के बीच का डिस्टेंस है। तो ये हो गया London forces van der Waals force का एक प्रकार। इसके अलावा जो फोर्थ इंटरेक्शन है वो रिपल्सिव इंटरेक्शन है। जब ये कंपोनेंट आपस में इंटरेक्ट होकर पास में आते हैं <clears throat> तो एक निश्चित दूरी के बाद में इनके बीच में रिपल्सन भी होने लग जाता है, क्योंकि एक निश्चित दूरी के बाद नाभिक नाभिक क्योंकि उनका डेंसिटी अधिक होता है तो वो जब नज़दीक आ जाएंगे, उनका डिस्टेंस एक निश्चित डिस्टेंस से कम होने लग जाएगा, तब उनका जो रिपल्सन है वो इफेक्टिव होने लग जाएगा। तो वहाँ पर वो रिपल्सिव इंटरेक्शन भी होता है जो नॉन बॉन्डेड कंडीशन में है, उसे हम ई आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ई आर रिपल्सिव इंटरेक्शन का एनर्जी इज इक्वल टू ये पॉजिटिव एनर्जी के रूप में upon R B upon R N, जहाँ बी एक स्थिरांक है। तो इस प्रकार से ये मुख्य रूप से चार प्रकार के वांडरवाल इंटरेक्शन हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम <clears throat> एच टू ओ के अंदर H two O molecule solvent के रूप में बिहेव कर रहे हैं, उसके अंदर हमने एन ए सी एल को अगर डिजोल्व किया है तो वहाँ पर N A C L dissolve होकर एन ए प्लस और सी एल माइनस आयन में वियोजित हो जाएगा और वहाँ पर फिर इंटरेक्शन होगा N A plus molecule ion के साथ <clears throat> एच टू ओ मॉलिक्यूल का और सी एल माइनस आयन के साथ एच टू ओ मॉलिक्यूल। तो वहाँ पर जो एन ए प्लस है उसके चारों तरफ जो एच टू मॉलिक्यूल है वो अपने पॉजिटिव सॉरी नेगेटिव पोल के द्वारा इंटरेक्शन में आएंगे। इस प्रकार से इस प्रकार से इंटरेक्शन होगा। तो यहाँ पर आयन और डायपोल के बीच में इंटरेक्शन हुआ है, तो उसे हम आयन डायपोल इंटरेक्शन कह सकते हैं। ऐसे ही सी एल माइनस आयन के साथ जो एच टू मॉलिक्यूल है वो अपने पॉजिटिव पोल की तरफ से इंटरेक्शन करेगा। ऐसे ही हम किसी आयन को अगर हम नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर डिजोल्व करते हैं तो वहाँ पर वो जो आयन है उसके इफेक्ट से नॉन पोलर मॉलिक्यूल के अंदर डायपोल इंड्यूस्ड होगा, तो वहाँ जो इंटरेक्शन है वो होगा आयन इंड्यूस्ड डायपोल इंटरेक्शन। तो इस प्रकार से जब कोवलेंट मॉलिक्यूल या नॉन बॉन्डेड स्पीसीज एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन में आती है तो वो इस प्रकार से एक वीक इंटरेक्शन शो करती हैं और उन वीक इंटरेक्शन का जो इफेक्ट है वो इफेक्ट उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पे पड़ता है। इनमें से अगर हम देखें तो जो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन है, परमानेंट द्विध्रुव आघूर्ण वाले दो मॉलिक्यूल के बीच में जब इंटरेक्शन होता है जो कि एक डायरेक्शनल प्रॉपर्टी है, ये इंटरेक्शन सबसे अधिक होता है। तो जब ये इंटरेक्शन होगा <clears throat> तो इस इंटरेक्शन <clears throat> की प्रबलता जो अन्य वंडरवाल इंटरेक्शन है उनसे अधिक होगा, तो इसकी वजह से मॉलिक्यूल या नॉन बॉन्डेड जो स्पीसीज है वो ज़्यादा निकट आती है और ज़्यादा निकट जब आती है और एक दूसरे के साथ वो बॉन्डिंग जैसा बिहेव करने लग जाती है, तब उनकी अवस्था द्रव या ठोस जैसी हो जाती है। जैसे अगर हम एच टू मॉलिक्यूल की बात करें, एच टू और एच टू एस का अगर हम कंपैरिजन करें तो एच टू मॉलिक्यूल में एच टू मॉलिक्यूल का एच टू मॉलिक्यूल के साथ जब इंटरेक्शन होगा तो दोनों में ही डायपोल मोमेंट है, तो दोनों के जो अपोजिट पोल है वो बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन में आएंगे और एक दूसरे के साथ बाइंड अप कंडीशन में आ जाएंगे। इस कारण वो हमें वो द्रव अवस्था में मिल जाते हैं। जबकि एच टू एस में, क्योंकि वहाँ पर एच और एस की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में इतना अधिक डिफरेंस नहीं है जितना एच और ओ की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस था। तो वहाँ पर इतना अधिक डायपोल मोमेंट नहीं होने की वजह से वहाँ पर ये इंटरेक्शन कमज़ोर हो जाता है और इंटरेक्शन कमज़ोर होने की वजह से ही एच टू एस हमें द्रव अवस्था में ना मिलकर गैसीय अवस्था में मिलती है। तो ये हमने वांडरवाल इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ा। जब हम नॉन बॉन्डेड स्पीसीज को आपस में मिक्स करते हैं या जब वो इंटरेक्शन में आती हैं तो वहाँ पर ये इनमें से हो सकता है कि ये सभी प्रकार के इंटरेक्शंस हों, तो जो टोटल इंटरेक्शन है या जो टोटल एनर्जी है इंटरेक्शन का वो इन सब के टोटल के इक्वल होगा। तो E total is equal to E K plus E D plus E L और प्लस ई आर। तो ये वांडरवाल फोर्सेस है। इन वांडरवाल फोर्सेस के द्वारा हम ये समझा सकते हैं कि जो अक्रिय गैसें हैं वो द्रवित क्यों हो सकती हैं, क्योंकि <clears throat> अक्रिय गैसों के बीच में केमिकल बॉन्ड तो नहीं हो सकता, लेकिन जब वो इंटरेक्शन में आएँगे तो वहाँ पर वांडरवाल इंटरेक्शन हो सकता है। और ये वांडरवाल इंटरेक्शन <clears throat> जैसे जैसे अक्रिय गैसों का साइज़ बढ़ेगा ये इंटरेक्शन का क्वांटिटी बढ़ता है, क्योंकि साइज़ अधिक होने से वो जैसे हम फायंस रूल के अकॉर्डिंग स्टडी करते हैं उसका विरूपण अधिक हो सकता है, तो वहाँ इंटरेक्शन की मात्रा अधिक होगी। इस कारण जो नीचे की तरफ जब हम आते हैं तो वो अक्रिय गैसें आसानी से द्रवित होती है। तो इस प्रकार आज के इस टॉपिक में हमने अध्ययन किया वीक इंटरेक्शंस या Intermolecular फोर्स के अंतर्गत वांडरवाल फोर्सेस के बारे में। तो आप वांडरवाल फोर्सेस के बारे में अध्ययन करें और जो भी क्यूरीज हैं वो आप व्हाट्सएप के माध्यम से पूछ लें। Okay, thank you.